हम सिंध हैदराबाद से आए हुए हैं। हमारी यही है बात, हम हिंदू यही इसीलिए आए हैं क्योंकि हमारी परेशानी यही यहाँ है कि हमारा धर्म नहीं है यहाँ पे, वहाँ पे धर्म हमारा नहीं है क्योंकि हम जाते हैं हमारा संदूर भी नहीं लगता, ना मांग मांग में नहीं भरते हैं, ना बिंदियाँ लगाते हैं, नहीं मंदिर भी नहीं, नहीं हमारे त्यौहार का ही पता नहीं चलता है भाई कैसे त्यौहार हैं, ना माता रानी के नौतरा ना तो नवरात्रे रखते हैं, ये भी हमारे को पता नहीं भाई कैसे पूजा करते जा रहे हैं। पूजा तो चल पता है पर ऐसे हम खुले सरेआम नहीं पूजा कर, अपने मंदिर अपने घर में छुप के करते हैं। हाँ, जैसे बाजार में जाएंगे संदूर बिंदिया नहीं लगा के जाएंगे, पहचानेंगे, बोलेंगे हिंदू हैं ये, नफरत करते हैं। हम ये इसी बात लिए हमारा बहुत दुख है, इसी के लिए हम जब ये भारत में आए हुए हैं। हमारा यहाँ धर्म नहीं है, बहू बेटियाँ के धर्म नहीं है, हमारे बच्चे स्कूल में हम नहीं भेजते हैं, डरते हैं क्योंकि बच्चों को, हमारे बच्चों को लड़कों को भेजेंगे तो मुसलमान बना देंगे, लड़कियों हो तो लड़कियों को मुसलमान बना देंगे ज़बरदस्ती। इसी के डर के मारे किसान किसानी की तरह रहे, गुलामी करते रहे, खेती करते हैं और अपने बच्चों को पालते हैं। हम डर डर के छुप छुप के बहुत हमने हमने तकलीफ खाई है। अभी यही बात हमारे, अभी हम बहुत तंग हो गए हैं, इसीलिए हम भारत में आए हैं। हमारे कुछ भी हो जाए हम जाने के लिए नहीं कर रहे हैं, हम यही बात है, यही हम ये रह रहे हैं। सारे हमने सप्लाई भी कर दी है सरकार को, अभी तक कहा भी नहीं हमारे को भाई जाओ, अभी तक बैठे हैं, एक साल हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है, खुशी से खा रहे हैं। रात को बच्चे कमा के आ जाते हैं, रमोड़ को ठेलिया वेलिया, बस सुकून से रह रहे हैं।
हमें इजाज़त मिल गई है अभी सरकार की तरफ से, कोर्ट का केस था वो हम जीत गए हैं, जैसे हमारी रहने की यहाँ पे परमिशन मिल गई है।
हाँ, बहुत हमारे बच्चों को खुशी से अच्छा लगा। हाँ, तो ये हिंदू धर्म का तो देख लिया ना, हमारे बच्चे खुश हो गए हैं, आज़ादी मिल गई हमारे, जैसे हम आज़ादी में आप बैठे हैं। यही, यही प्रार्थना हमारे, हम नहीं जाएंगे, बस मर जाएंगे पर नहीं जाएंगे यहीं पर बस।
यहाँ के लोगों में तो अंतर ये है कि यहाँ इज्जत है, माँ बहनों बे, बेटियों के साथ इज्जत है। यहाँ के जो भी कौम है, जो भी कौम है, ऐसे जैसे पाकिस्तान में कर रहे हैं ऐसे तो यहाँ नहीं है बिल्कुल। मानते हैं बिल्कुल, यहाँ सुरक्षित है सारे बच्चे, इसी वजह से। वहाँ तो ये दिक्कत है कि कल ये तो है तो कल तो पक्का होगा ही होगा हमारे साथ, माँ बहन बेटियों के साथ वहाँ होगा ही होगा।
क्या होता है मतलब वहां पर हिंदू परिवारों को किस तरह की समस्या आती है, क्योंकि आपने काम किया है, आपने वहां लोगों से मिलते हैं।
जी, मैं सन 2006 से लेकर नौ नौ तक
हम्म।
जी एच आर डी का ऑब्जर्वर रहा हूँ पाकिस्तान के लिए, ह्यूमन राइट ऑब्जर्वर। और मैं आपको छोटी-छोटी चीज़ों को बताना चाहता हूँ कि 2009 की घटना है, लाहौर सिर्फ 25 किलोमीटर दूर है हिंदुस्तान की बॉर्डर से। वहाँ पर एक राधा नाम की महिला थी, उम्र बहत्तर बरस, उसका देहांत हो गया।
हम्म।
और देहांत होने के बाद हम सब लोग वहाँ पर ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस दुनिया भर के चाह रहे थे कि पाकिस्तान में हिंदुओं को उनकी जो शरीर है मरणोपरांत उनको जलाने का अधिकार मिलना चाहिए।
जी।
तो आपको जान के बड़ा आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि पूरे पाकिस्तान में, लगभग पूरे पाकिस्तान में हर हिंदू को एक मुस्लिम की तरह दफनाया जाता है। और सन 2009 के अंदर हमने लाहौर शहर में जब तक कि क्रिकेट के मैच खेले जा रहे थे और ट्रेनें जा रही थी और रोज़ पार्टीज़ हो रही थी, तो हमने बोला ये 2009 में राधा मरी लाहौर के अंदर, तो हमने बोला इसको इसका दाह संस्कार का अधिकार मिलना चाहिए। श्री ज्ञान सिंह मेरे मित्र वहाँ के ह्यूमन राइट मिनिस्टर थे पाकिस्तान के, उन्होंने पाकिस्तान सरकार से और लाहौर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से बोला कि इस महिला को जलाने का अधिकार दे दो, इसका इसका जो है हिंदू संस्कार के हिसाब से होना चाहिए, अंतिम संस्कार होना चाहिए।
अंतिम संस्कार किया जाए।
पाकिस्तान म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने नौ दिनों तक उस बॉडी को वहीं पर रखा और नौ दिनों के बाद पाकिस्तान म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने बोला, मैम हमारे पास लाहौर शहर के अंदर इस महिला को जलाने के लिए, इसका दाह संस्कार करने के लिए जगह नहीं है। और नौ दिनों के बाद लाहौर शहर में हर हिंदू की तरह जो पंजाब प्रोविंस में जलाया जाता है, दफनाया जाता है, उस उसको भी दफना दिया गया।
मतलब ये ये फैक्ट है कि वहां पर किसी हिंदू को अंतिम संस्कार में उसको दफनाया जाता है।
कराची कराची शहर और बड़े हिंदू शहर जहां हिंदू पॉपुलेशन वो है, लगभग 80 प्रतिशत नब्बे प्रतिशत of the Pakistani population is buried like a Muslim. नब्बे प्रतिशत हिंदू जो पाकिस्तान में मरते हैं उनको मुस्लिमों की तरह दफनाया जाता है। ये भी अर्जुन भी बताएंगे कि खुद इनके गांव में ये शरीरों को जलाने जाते थे तो मुस्लिम पॉपुलेशन इकट्ठे हो जाती है, कहती है हम नहीं जलाने देंगे। हिंदू के लिए मरने के बाद हिंदू दाह संस्कार होना पाकिस्तान के हिंदुओं के लिए सबसे बड़ी त्रासदी है। नब्बे से पचानवे प्रतिशत हिंदुओं को मुस्लिमों के तौर पर दफनाया जाता है। पाकिस्तान का ये सत्य है।
पाकिस्तानी अल्पसंख्यक परिवार अस्तित्व और आबरू के लिए पलायन कर आ रहे हैं भारत। पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों के साथ हो रहा है मानवाधिकार का उल्लंघन। संजय हमारे साथ एक कॉलर हैं। संजय, स्वागत है आपका, बताइए।
हाँ सर, मेरे को ये बताना था कि जैसे पाकिस्तान से जो हिंदू अल्पसंख्यक जो लोग हैं
जी।
तो वो जो अपने हिंदुस्तान में आ रहे हैं,
जी हाँ, जी हाँ।
तो अपने हिंदुस्तान के कानून में ऐसा कुछ नियम तो होगा सर कि जो बाहर से पाकिस्तान से जो हिंदू आ रहे हैं वो अपने यहाँ इंदौर में या कहीं भी मध्य प्रदेश, पूरे भारत में निवास कर सकते हैं?
बड़ी बात यह है कि जो लोग आए हैं और जो लोग नहीं आ पाए उनके संग क्या गुजरेगी। यह है एक और कॉलर प्रदीप हैं दमोह से। जी प्रदीप, आप बताइए।
सर, पहले सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि हमारे देश में कई राज्यों में जो बांग्लादेशी आए हैं वो वहाँ की राज्य सरकारों के कारण हैं, और अगर हमारे देश की सरकार अगर चाहे तो बांग्लादेशियों को वापस भेज सकती है और पाकिस्तान के हिंदुओं को वापस बुला सकती है।
कि पाकिस्तान में हिंदू का रहना ऐसा है जैसे कि एक काफिर मस्जिद के अंदर रहता हो।
बिल्कुल ठीक मानसिकता का परिचय ज्ञान सिंह ने दिया हमें।
ओके।
और ज्ञान सिंह का ये भी कहना था, मानिए कि वो ह्यूमन राइट मिनिस्टर थे पाकिस्तान के, उनका कहना था कि सिर्फ रहने के लिए छत, सिर पर छत और खाने के लिए सूखी रोटी मिल जाए तो पाकिस्तान में रहने वाले पूरे 33 लाख हिंदू हिंदुस्तान आने के लिए तैयार बैठे हैं।
ओके।
हेलो, रमेश बोल रहा हूँ सर।
अच्छा रमेश बताएं, माफ कीजिएगा, बताइए।
अच्छा सर, मैं कुछ दो बातें इसमें बताना चाहता हूँ सर।
जी जी।
इसमें जो बांग्लादेश से जो भाग के लोग आ रहे हैं हमारे देश में सर, वो सर बहुत ही डिस्टर्ब कर रहे हैं और उनको सर वोटर कार्ड और रेशन कार्ड मिल जाता है सर।
जी।
और जो पाकिस्तान से जो हिंदू आ रहे हैं उनको सर वोटर कार्ड और वोटर कार्ड नहीं मिलता है सर।
बिल्कुल, हाँ।
तो ये तुष्टिकरण की नीति जो अपना रहे हैं ना जो, जो लोग, ये देश में देश को एक दिन भारी पड़ेगी सर, एक दिन सब पछताएंगे आप।
बिल्कुल,
पाकिस्तानी हिंदू आके बोलते हैं कि हम भी अपना राशन कार्ड बनवा लेते हैं, पाँच हज़ार रुपये में बन जाता है। तो एक ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन होने के कारण से हम उन्हें समझाते हैं कि नहीं, आपको चोरी छिपे राशन कार्ड नहीं बनवाना है, क्योंकि टू नेशंस थ्योरी में इस भारत की नागरिकता पर आपका प्रथम अधिकार है। बांग्लादेशी में रहने वाले हिंदू, पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू
नहीं, लेकिन आप समझा रहे हैं, पर क्या हुआ, वो बीस साल से रहने उनको तो मिला ही नहीं है।
रह रहे हैं, सफ़र करेंगे, वो सफ़र करेंगे, क्योंकि अगर भारतीय सरकार चाहती है कि टू नेशंस थ्योरी की जो ऑब्लिगेशन है, हिंदूज हैं, अगर वो हिंदुस्तान में रहकर सफ़र करें, नंबर दो के कामों से, नंबर दो की नागरिकता ना पाएं, सफ़र करें, तो हम सफ़र करेंगे। हम उनको बोलेंगे आप पचास साल तक सफ़र करो, हम इस भारतीय संविधान में विश्वास करते हैं, हम उसको तोड़ेंगे नहीं। देखिए, पाकिस्तान में हिंदुओं का अत्याचार जो है वो उस स्थिति तक पहुंच चुका है कि उससे ज़्यादा अत्याचार आप कर नहीं सकते, क्लाइमेक्स पर है। हाँ, आप उनको मंदिरों में नहीं जाने देते, आप उनको मंदिर नहीं बनाने देते, आप उनको सिंदूर नहीं लगाने देते, आप उनको बिंदी नहीं लगाने देते, आप उनको धार्मिक त्यौहार नहीं बनाने देते, आप उनके मरने के बाद उनकी लाश को जलाने नहीं देते।
ओके।
इससे अधिक क्या करोगे आप? आप क्लाइमेक्स तक पहुंच चुके हो।
क्या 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 बाकी आपने बताया कि क्रिश्चियंस के लिए दुनिया का प्रेशर रहता है कि उनकी उनकी रिलीजियस सैंक्टिटी बनी रहे, इस तरह हिंदुस्तान हिंदुओं के बना रहता है, संक्षेप में बहुत।
जी बिल्कुल, दो आप बात कर रहे थे कि बाकी बाकी धार्मिक माइनॉरिटीज के साथ भी दुखद की भावना है, कष्ट होते हैं उनको। क्रिश्चियन, जो पाकिस्तानी क्रिश्चियंस हैं, उनकी पॉपुलेशन तकरीबन 28 से 30 लाख के बीच में है, लेकिन पाकिस्तानी क्रिश्चियन की सपोर्ट में दुनिया भर के क्रिश्चियन नेशंस और वेटिकन सिटी है। एक क्रिश्चियन के ऊपर अगर छोटा सा कंकड़ मारा जाता है तो पूरी दुनिया के क्रिश्चियन नेशंस जो है, जो कि पाकिस्तान को फाइनेंस करते हैं, मान के चलिए कि Pakistan is being finance by Christian nations, तो पूरा का पूरा पाकिस्तानी व्यवस्था उनकी मदद के लिए पहुंचती है।
वो हंगामा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन जब एक भी हिंदू को जलाने तक नहीं दिया जाता तो हिंदुस्तान भी सरकार भी कहती है कि उनका इंटरनल अफेयर है, हम कुछ नहीं कर सकते। मुझे बहुत दुख से कहना पड़ता है कि सारे हिंदू संगठन जो दुनिया भर में हिंदुओं का, हिंदुओं के हितों की दावा करते हैं, वो भी इस बारे में कुछ नहीं कहते।
काम कर रहे हैं,
यहाँ प्रदर्शन करने से कुछ नहीं होता, ये मूल एक मानवाधिकार का मुद्दा है।
बिल्कुल। ये ये एक बहुत बहुत दुखद या कहें कि एक ऐसी स्थिति है जिस पर विचार करने की जरूरत है।
कोई आदमी अपना देश वैसे ही नहीं छोड़ता है। देश छोड़िए जनाब, गांव नहीं छोड़ता है।
कितने प्रताड़ित हुए होंगे, कितने दुखी हुए होंगे, कितने अपमानित हुए होंगे, तब जाकर वो देश छोड़कर यहां शरण में आए। और इतने सालों से उनको ना मताधिकार है, ना उनको शादी का अधिकार है, ना उनको सरकारी नौकरी का अधिकार है, ना घर खरीदने का अधिकार है, ना शिक्षा का अधिकार है, ना स्वास्थ्य का अधिकार है। मान्यवर, लाखों करोड़ों लोग नर्क की यातना के अंदर जी रहे हैं। आज नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में ये बिल आने के बाद उनको सम्मान मिलेगा, उनको अधिकार मिलेगा। जब देश का आजादी मिला तब धर्म के आधार पर विभाजन अगर कांग्रेस पार्टी न करती तो यह बिल की जरूरत न पड़ती। किसने किया धर्म के आधार पर विभाजन?